मेरे परिवारजनों, एक तरफ कांग्रेस की झूठ की दुकान है तो दूसरी तरफ मोदी की गारंटी है। दोस्तों, कांग्रेस ने कभी नहीं सोचा, कांग्रेस के दिल में कभी वो भाव नहीं आया कि गरीब को भूखे ना मरना पड़े। मोदी ने हर गरीब परिवार को मुफ्त राशन, मुफ्त चावल, चने, उसकी गारंटी दी थी और गारंटी पूरी की। इतना ही नहीं, अब मोदी ने संकल्प किया है, निश्चय किया है कि गरीबों को ये जो मैं सेवा करता हूं ना, अगले 5 साल तक ये मुफ्त चना चावल मिलता रहेगा। मुझे बताइए, काम मुझे करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए? ये सेवा भाव से काम चलते रहना है कि चल रहा है? ये कांग्रेस वाले गए हैं इलेक्शन कमीशन की अदालत में मोदी को सजा दिलवाने के लिए कि मोदी ने अगले 5 साल के लिए काम कैसे घोषित कर दिया। आपको जिस अदालत में जाना हो जाओ, मैं तो ये पुण्य का कार्य समझता हूं, पवित्र कार्य समझता हूं, सेवा का काम समझता हूं और इसलिए, इसलिए मैं इस काम को करके रहना चाहता हूं। मुझे भाइयों बहनों बताइए, इतना बड़ा पवित्र काम किया, कोरोना के इतने कठिन समय में गरीब के घर का चूल्हा बुझने नहीं दिया, किसी मां को, बच्चे को भूखे सुलाने नहीं देना पड़ा। मुझे बताइए, उस मां के आशीर्वाद मिले हैं कि नहीं मिले हैं? आशीर्वाद मिले हैं कि नहीं मिले हैं? उससे पुण्य मिलता है कि नहीं मिलता है? जरा जोर से बताइए, पुण्य मिलता है कि नहीं मिलता है? पुण्य मिलता है कि नहीं मिलता है? ये पुण्य किसको मिला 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 है? ये पुण्य मोदी को नहीं, ये पुण्य आपको मिला है, क्योंकि आपने मोदी को वोट देकर के सेवा करने का मौका दिया है। इस पुण्य के हकदार आप हैं और आने वाले 5 साल भी आपके खाते में ये सारा पुण्य जमा होने वाला है।
छत्तीसगढ़ के मेरे प्यारे भाइयों बहनों, मैं आपको एक बात से और सतर्क भी करना चाहता हूं। यहां लोग बताते हैं कि कांग्रेस सरकार ने राशन कार्ड बनाने में, बीपीएल सूची बनाने में बहुत बड़ा घपला शुरू किया है। ये फर्जीवाड़ा भाजपा सरकार बनते ही बंद किया जाएगा। जो हकदार है उसको हक मिलेगा और यही तो मोदी की गारंटी है। साथियों, कांग्रेस ने गरीब को झुग्गी झोपड़ी फुटपाथ पर जीने के लिए मजबूर कर दिया। अनेक पीढ़ियों को कच्चे मकानों में जीवन गुजारना पड़ा। इसमें भी सबसे अधिक दलित परिवार है, ओबीसी परिवार है, आदिवासी परिवार है। कांग्रेस सरकार ने यहां में गरीबों के घर तेजी से नहीं बनाने दिए, लेकिन मोदी की गारंटी है हर गरीब के सर पर पक्की छत होगी। मेरा आपसे भी कहना है, आपके अड़ोस पड़ोस में, गांव में ऐसे जो भी परिवार है जिनके घर अभी नहीं बने हैं, कह देना मोदी की गारंटी है, उनका भी घर पक्का बन के रहेगा। मेरी तरफ से कह देंगे, मेरी बात पहुंचा देंगे। जो गरीब है, जो झुग्गी झोपड़ी में रहता है, जो कच्चे घर में रहता है, उसको बताएंगे कि मोदी पक्का घर बनाने का वादा करके गया है। मुझ में ये हिम्मत है कहने की, क्यों मैं करना चाहता हूं। और अगर यहां बीजेपी की सरकार होती ना 5 साल, तो ये काम भी पूरा हो गया होता। ये ऐसे लोग बैठे हैं कि वो करने नहीं देते थे। साथियों, दिल्ली से स्वास्थ्य सुविधाओं के लिए भाजपा सरकार बहुत मदद दे रही है, लेकिन यहां की कांग्रेस सरकार को आपके आरोग्य की जरा भी चिंता नहीं है। त्योहार के मौसम में भी आप देखते हैं कि दुकानदार, हमने देखा है हमेशा, दुकानदार अपने सामान पर छूट रखता है, 10% डिस्काउंट, 15% डिस्काउंट, 20% डिस्काउंट। और जहां हमारी माताएं बहनें खरीदनी जाती है ना, वहां तो बड़े अक्षर से मेन चीज यही लिखते हैं कि साड़ी में 20% डिस्काउंट, ऐसा करते हैं ना। लेकिन ये भी सच्चाई है, 80% डिस्काउंट कोई नहीं देता है, 80% छूट कोई नहीं देता है। लेकिन ये मोदी है जो जन औषधि केंद्र खोल रही है और उसमें दवाई जो खरीदने जाता है उसे मोदी 80% छूट देता है। 100 रुपये की दवा 20 रुपये में देता है।
जिस घर में बुजुर्ग माँ बाप हो, डायबिटीज जैसी बीमारी हो, महीने भर में आठ सौ हजार रुपए की दवाई लानी पड़ती हो, उसको 20, 30, 40 रुपए में काम निपट जाता है, उसके पैसे बच जाते हैं, तो अपने बच्चों को वो अच्छे कपड़े, दूध, खाना अच्छा खिला सकता है। आपके हिस्से का जो बाकी पैसा भरना होता है तो वो भारत सरकार खुद भरती है। साथियों, आप फर्क देखिए, एक प्रधानमंत्री हुआ करते थे राजीव गांधी, जिन्होंने घोषित किया था, खुद कहते थे कि उनके राज में 100 रुपया दिल्ली से निकलता है तो जनता के पास सिर्फ 15 रुपया पहुंचता है, खुद ने कहा था। और ऊपर से नीचे उन्हीं की सरकार थी और कोई नहीं था बीच में। 100 रुपया निकलता है, 15 पहुंचता था। आज मोदी की सरकार है, 100 रुपये में दवाई खरीदती है और आपको उस दवाई के मात्र बीस रुपये देने पड़ते हैं, बाकी 80 रुपये की व्यवस्था मोदी सरकार करती है और वो 80 रुपये आपकी जेब में बच जाते हैं। जब ये लोग आपके हिस्से के 25 रुपये मार लिया करते हैं और आज मोदी है जो 80 रुपए अपनी सरकार की ओर से मिलाता है तो आपको सस्ती दवा मिल सके। लेकिन साथियों, गरीब के लिए जरूरी ऐसी योजना के साथ कांग्रेस क्या कर रही है, ये भी आपको जानना चाहिए। यहां की गरीब विरोधी सरकार, कांग्रेस की सरकार, इसने दर्जनों ये डिस्काउंट वाली जो जन औषधि केंद्र दुकानें लगाई थी मैंने, उसको ताले लगा दिए, क्योंकि उनको लगा कि इसमें तो कटकी मिलती नहीं है, क्यों चलाने दूं। कांग्रेस नहीं चाहती कि आपको सस्ती दवा मिले। कांग्रेस चाहती है कि आप सस्ती दवा के लिए भी दर दर भटके। साथियों, मोदी को आपके स्वास्थ्य की चिंता है, आपको इलाज पर ज्यादा खर्च ना पड़े इसकी चिंता है। आयुष्मान भारत कार्ड मोदी की तरफ से छत्तीसगढ़ के गरीब परिवारों के लिए मुफ्त इलाज का गारंटी कार्ड है। छत्तीसगढ़ से ही मैंने गांव-गांव आधुनिक Ayushman Bharat health and wellness centre की योजना शुरू की थी। आज छत्तीसगढ़ भी ऐसे हजारों सेंटर बन चुके हैं। जिस प्रकार ये गरीब परिवारों की सेवा कर रहे हैं, लोग उन्हें आयुष, आयुष्मान आरोग्य मंदिर कहने लगे हैं।